अभ्यास यानी कि प्रैक्टिस। प्रैक्टिस से रिलेटेड एक स्टोरी सुनाता हूं आपको। भगवान शिव और मां सती की जब शादी हुई थी ना, भगवान शिव की पहली शादी मां सती से हुई थी। तो सती जब पहली बार कैलाश पर आई, हिमालय पर, भगवान शिव वहीं रहते थे और सती धरती पर रहती थी। तो शादी होने के बाद पहली बार जब कैलाश पर आई तो ठंड बहुत लग रही थी, उनको ठिठुर लग ठिठुर रही थी बिल्कुल। तो नंदी ने देखा, ये नंदी को फिर तकलीफ होने लग गई। उन्होंने शिवजी को बोला, प्रभु ये माता तो ठिठुर रही हैं, कुछ कीजिए, माता का कोमल शरीर है, पहली बार बर्फ बर्फ के बीच आई हैं तो कहीं तबीयत तबीयत खराब ना हो जाए। तो शिवजी जो क्या बोलते हैं, ध्यान से सुनिए। शिवजी कहते हैं कि देखो नंदी, सती को अगर यहां रहना है तो उसके शरीर को यहां के वातावरण का अभ्यस्त होना पड़ेगा। अभ्यस्त वर्ड मतलब अभ्यास करते रहना पड़ेगा उसके शरीर को इस वातावरण को अडॉप्ट करने के लिए। वो कहते हैं कि शरीर की शक्ति कुछ होती ही नहीं है, शरीर में कोई पावर होती ही नहीं है, सारा पावर सारा शक्ति मन का होता है। man ki shakti से इंसान अपने शरीर को जैसा चाहे वैसा बना सकता है। सर ये शिव पुराण में बातें लिखी गई है, आप पढ़ सकते हो। ये शिवजी कह रहे हैं कि मन की शक्ति से शरीर जैसा चाहे इंसान वैसा बना सकता है। तो सती को अगर यहां पे रहना है तो इसका अभ्यास करना पड़ेगा यहां रहने का, धीरे धीरे अभ्यस्त हो जाएगी तो उसकी बॉडी भी अनुकूल हो जाएगी। इंसान वही बन जाता है जिसका वो अभ्यास करता है, इसका मतलब ये समझ में आता है। और मैं तो कहता हूं आज अगर अभ्यास नहीं करोगे ना सर, अपनी इच्छा शक्ति पर कंट्रोल कर, काबू कर कर आज अभ्यास नहीं करोगे तो कल मजबूरी में करना पड़ेगा। आज अपनी इच्छा शक्ति से अगर अभ्यास नहीं करोगे, कल को यही काम करना मजबूरी बन जाएगी। कहते हैं ना, आज अगर सपनों के लिए नहीं भागोगे तो कल जरूरतों के लिए भागना पड़ेगा, यानी भागना तो पड़ेगा बेटा। अभ्यास आज अगर अपने <laughs> सपनों के लिए नहीं करोगे तो कल जरूरतों के लिए अभ्यास करना पड़ेगा, करना तो पड़ेगा, बच नहीं सकते इससे।